झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए एनडीए में प्रत्याशियों को लेकर रायशुमारी पूरी हो गई है। अगले हफ्ते में प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी कर दी जाएगी। इसे लेकर बीते रविवार को हरमू स्थित बीजेपी कार्यालय में भाजपा प्रदेश विधानसभा चुनाव समिति की बैठक हुई। वहीं बैठक में हुई चर्चा को लेकर चुनाव सह प्रभारी हिमंता बिस्वा सरमा ने कहा कि 81 कैंडिडेट का पैनल तैयार कर लिया गया है। साथ ही कहा कि सोमवार यानी आज दिल्ली में झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर बैठक होगी। उसके बाद पार्टी की संसदीय बोर्ड उम्मीदवारों की सूची पर अंतिम मुहर लगाएगी। उसके बाद ही लिस्ट जारी की जा सकती है। हिमंता ने आगे कहा कि इस प्रक्रिया को पूरा करने में करीब सात दिन का समय लग सकता है। मतलब ये कहा जा सकता है कि अगले हफ्ते भाजपा अपने उम्मीदवारों की लिस्ट संभवतः जारी कर देगी। इसके बाद नेता प्रतिपक्ष अमर बावरी ने मीडियाकर्मियों को संबोधित करते हुए कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव की दृष्टि से भाजपा प्रदेश चुनाव समिति की बैठक बेहद महत्वपूर्ण रही, जिसमें चुनाव अभियान को प्रभावी बनाने, चुनाव प्रबंधन को सफलतापूर्वक चलाने के साथ प्रत्याशियों के नाम पर चर्चा हुई। जन भावनाओं के अनुरूप भाजपा नेतृत्व में मजबूत एनडीए सरकार बनाने के लिए संकल्पित है। आगे कहा कि चुनाव को कैसे जीते, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी बैठक में चर्चा हुई। आगामी झारखंड विधानसभा चुनाव राज्य की अस्मिता को बचाने का चुनाव है। माटी, बेटी और रोटी की सुरक्षा, युवाओं और महिलाओं को न्याय दिलाने के लिए होने वाले चुनाव है। राज्य में भ्रष्टाचारी सरकार से राज्य की जनता को मुक्ति दिलाने का चुनाव है। चुनाव को लेकर आगे की सारी योजना तैयार कर ली है। चुनाव में उतरने के लिए योद्धा तैयार है और आला कमान का आदेश मिलते ही सभी चुनाव मैदान में उतर जाएंगे। वहीं इस बैठक में babulal marandi, लक्ष्मीकांत वाजपेयी, केंद्रीय मंत्री व प्रदेश चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान, हिमंता बिस्वा सरमा, अन्नपूर्णा देवी, केंद्रीय राज्य मंत्री संजय सेठ, पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा, नेता प्रतिपक्ष अमर बावरी, क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नागेंद्र त्रिपाठी, प्रदेश संगठन महामंत्री करमवीर सिंह, निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश, प्रदेश महामंत्री सह सांसद आदित्य साहू, डॉक्टर प्रदीप वर्मा, मनोज सिंह, बाल मुकुंद सहाय, रविंद्र कुमार राय, समीर उरांव, सुनील सिंह समेत कई लोग मौजूद रहे। बहरहाल आपको बता दें कि इससे पहले भाजपा हर विधानसभा क्षेत्र में रायशुमारी के लिए बैठक भी कर चुकी है, जिसमें संभावित प्रत्याशियों को लेकर चर्चा हुई थी। हालांकि अब प्रत्याशियों का नाम तीन-तीन पैनल में आलाकमान को भेज दिया गया है। अब देखना होगा कि पहली लिस्ट में कौन सी सीट पर भाजपा अपना उम्मीदवार देती है। वैसे तो पहले से ही ये चर्चाएं हैं कि भाजपा पहले लिस्ट में 35 से 40 प्रत्याशियों की घोषणा कर सकती है। साथ ही 14 नामों पर सहमति भी बन गई, लेकिन अब उम्मीदवारों की सूची आने के बाद ही यह साफ हो पाएगा कि किसे टिकट मिला है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप देख रहे थे the fourth pillar और हमारा नाम है श्रेया रतन। बहुत बहुत शुक्रिया।